हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। दोस्तों, अवध विश्वविद्यालय b.Ed फर्स्ट ईयर के फर्स्ट पेपर को आज हम कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। इसके पूरे सिलेबस को समझेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जानेंगे कि वो प्रश्न क्या कौन से हैं जिससे रिपीटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और वो कौन से प्रश्न हैं और किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं आपके पूरे b.Ed फर्स्ट ईयर के first paper knowledge and curriculum ज्ञान एवं पाठ्यक्रम से। तो दोस्तों, ये पूरा सिलेबस आपके पाँच यूनिट में डिवाइड है और ये पाँच यूनिट से अस्सी नंबर का आपका रिटेन एग्जाम्स होता है आपके एग्जाम सेंटर पे जाके। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि फर्स्ट यूनिट क्या है और फर्स्ट यूनिट में आपको क्या पढ़ना है। तो कि फर्स्ट यूनिट का नाम है कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन, यानी कि शिक्षा की अवधारणा। और इस फर्स्ट यूनिट में दो टाइप के प्रश्न आपसे मोस्टली और हर साल रिपीटेड पूछे जाते हैं। पहला है शिक्षा की अवधारणा पे शिक्षा से संबंधित प्रश्न, जैसे शिक्षा क्या होती है, what is education, what is the meaning of education, what are the definitions of education, what are the aims and objectives of education, की अर्थ, उसका शाब्दिक अर्थ, उसकी परिभाषा, उसकी उत्पत्ति कैसे हुई और शिक्षा का उद्देश्य क्या है, इसके बारे में आपसे अक्सर सवाल पूछा जाता है। और दूसरा प्रश्न, तीनों काल जैसे कि वैदिक काल, इस्लामिक काल, बौद्धिक काल, इन तीनों काल में शिक्षा की क्या अवधारणाएं रहीं और शिक्षा की क्या विशेषता रही, गुरु और शिष्य के संबंध के बीच संबंध क्या रहा। तो इसी से आपके फर्स्ट यूनिट में प्रश्न बनते हैं। पहला शिक्षा के बारे में, उसकी बेसिक चीज़ें, और दूसरा वैदिक काल, बौद्धिक काल और मुस्लिम काल, इन तीनों काल की शिक्षाओं की क्या विशेषताएं थी और क्या अवधारणाएं थी। तो ये दो पॉइंट्स है दोस्तों। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है ये कोई नहीं बता सकता, क्योंकि कभी वैदिक काल, कभी बौद्धिक और कभी मुस्लिम, तीनों में से कुछ भी पूछा जा सकता है। और शिक्षा के बारे में भी आपसे शिक्षा की अवधारणा पूछी जाती है, शिक्षा की परिभाषा या शिक्षा का अर्थ, या पेपर बनाने वाले के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, फर्स्ट यूनिट से अगर आप पिछले चार पाँच साल के पेपर उठा के देखेंगे तो फर्स्ट यूनिट से यही प्रश्न बनते हैं। इसके अलावा जो शॉर्ट में प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं कुछ परिभाषाएं, जैसे कि विद्या क्या होता है, विद्या और अविद्या में क्या संबंध है, क्या अंतर है, इल्म क्या है, तालीम क्या है। तो ये छोटे प्रश्न हैं, ये छोटे-छोटे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। मैं इन सारे की वीडियोस बनाऊंगा, आपको शेयर करूंगा आपके चैनल पे। उससे पहले हम देखते हैं कि दूसरे यूनिट में आपको क्या पढ़ना है। दोस्तों, दूसरा यूनिट भी बिल्कुल ऐसा ही है। इसमें तीन पॉइंट से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला पॉइंट, चूंकि ये सेकंड यूनिट का आपका नाम क्या है दोस्तों, सेकंड यूनिट का नाम है फिलोसॉफिकल बेस ऑफ एजुकेशन, दार्शनिक शास्त्र शिक्षा के आधार पे। तो दार्शनिक शास्त्र से मतलब दर्शन के आधार पे आपसे सवाल ये पूछा जाएगा। पहला पॉइंट ये है कि शिक्षा दर्शन से आप क्या समझते हैं, शिक्षा दर्शन, शिक्षा और दर्शन में क्या संबंध है, या फिर आपसे सवाल ये पूछा जाता है कि शिक्षा और दर्शन एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, स्पष्ट करिए। तो आपका एक प्रश्न दूसरे यूनिट में शिक्षा दर्शन से संबंधित अक्सर पूछा जाता है। और दूसरा पॉइंट जो कि मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, दार्शनिक व्यूज क्या होते हैं, जैसे कि प्रकृतिवाद, आदर्शवाद, प्रैग्मेटिज्म, प्रयोजनवाद, ये चार वाद हैं। चार वाद आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। इन चार वादों से आपको आपके सवाल में कम से कम दो वाद, एक वाद तो पूछा ही पूछा जाएगा आठ नंबर या पंद्रह नंबर में। तो ये बड़े प्रश्न पूछे जाते हैं सेकेंड यूनिट से आपके चार वाद के बारे में, ठीक है। और दूसरे यूनिट में ये दो पॉइंट हो गए, दार्शनिक शास्त्र, दर्शन और शिक्षा, और दूसरा वाद। और तीसरा एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है जो हमारे प्रमुख विद्वान जैसे कि अरविंद जी, महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, तो इनका दार्शनिक क्या था, शिक्षा के बारे में इन्होंने क्या कहा था, शिक्षा के बारे में इन्होंने अपने क्या विचार रखे थे, तो अक्सर इनके बारे में सवाल पूछा जाता है। दोस्तों सेकेंड यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके फर्स्ट पेपर में, आपके सेकेंड यूनिट से बहुत ज़्यादा आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं आपके पेपर में, तो सेकेंड यूनिट को स्किप मत करेगा। ये सारे वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल है मेरे चैनल पे, मैं फिर से बना दूंगा, ठीक है। तो ये हो गया आपके सेकेंड यूनिट के बारे में। अब चलेंगे हम थर्ड यूनिट के बारे में। दोस्तों दोस्तों आपका जो थर्ड यूनिट है knowledge एंड curriculum का, वो है सोशोलॉजिकल बेस ऑफ एजुकेशन, मतलब आपको शिक्षा का सामाजिक आधार पढ़ना है समाजशास्त्र के बारे में। अब इसके अंदर प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, जैसे कि समाजशास्त्र से आप क्या समझते हैं, सोशोलॉजी क्या है, तो समाजशास्त्र क्या है, इसके बारे में प्रश्न पूछा जाता है। और शिक्षा का सामाजिक उद्देश्य क्या है, शिक्षा का व्यक्तिगत तो उद्देश्य है कि इंसान को अच्छा नागरिक बनाता है, इंसान का बौद्धिक विकास करता है, mental development, physical development, spiritual development, education करता है। लेकिन एजुकेशन से समाज में क्या परिवर्तन आता है, शिक्षा से सामाजिक उद्देश्य क्या है, जैसे कि समाज के अंदर धर्मनिरपेक्षता की भावना रखना, सेकुलरिज्म, डेमोक्रेटिक वैल्यू, तो शिक्षा के द्वारा कैसे हम आपसी सद्भावना, ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, तो नेशनल इंटीग्रेशन और इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, इससे भी आपसे सवाल पूछा जाता है। और एक पॉइंट होता है मॉडर्नाइजेशन, यानी कि आधुनिकीकरण क्या है। तो दोस्तों थर्ड यूनिट में जो टोटल आपको पॉइंट पढ़ना है, और ये बिल्कुल एक समझने वाली बात है, ठीक है, आप उसको अपने शब्दों में समझिएगा, मैं समझाऊंगा अपने वीडियोस में। तो जो थर्ड यूनिट में आपको टोटल पढ़ना है, पहला है सोशलिज्म, समाजशास्त्र के बारे में पढ़ना है, सेकुलरिज्म, आपको धर्मनिरपेक्षता, डेमोक्रेटिक वैल्यू, मॉडर्नाइजेशन, आधुनिकीकरण क्या होता है, और इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, अंतर्राष्ट्रीय अवबोध और नेशनल इंटीग्रेशन, राष्ट्रीयता के बारे में पढ़ना है। तो टोटल इनके बारे में पढ़ना है। और last but not the least वो आपको पढ़ना है कि शिक्षा से आप समाज को कैसे बदलेंगे, what are the social aims of education. तो इसके बारे में अक्सर आपसे सवाल पूछता है दोस्तों थर्ड यूनिट में। अब हम चलेंगे फोर्थ यूनिट, जो कि बहुत ही आसान है। और फोर्थ यूनिट क्या है, फोर्थ यूनिट है आपका दोस्तों कॉन्सेप्चुअल फ्रेम ऑफ curriculum, मतलब आपके पाठ्यक्रम को कैसे हम निर्माण करेंगे, कैसे फ्रेम करेंगे। तो पाठ्यक्रम में आपसे पूछा जाता है कि पाठ्यक्रम होता क्या है, ठीक है, what is the curriculum, इसका अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या होती है। और मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट यह है कि curriculum कंस्ट्रक्शंस के प्रिंसिपल्स क्या होते हैं, क्या होते हैं। जब हम पाठ्यक्रम के निर्माण करते हैं तो उसके कुछ सिद्धांत होते हैं, जैसे कि लचीलेपन का सिद्धांत, child centred curriculum, teacher centred curriculum, ठीक है, तो वेराइटीज़ का सिद्धांत। तो ये कुछ प्रिंसिपल्स हैं curriculum कंस्ट्रक्शंस के, उससे आपसे सवाल पूछा जाता है। तो अक्सर सवाल क्या पूछता है कि पाठ्यक्रम को परिभाषित करिए, पाठ्यक्रम के सिद्धांत बताइए और पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत बताइए, पाठ्यक्रम निर्माण में किन सिद्धांतों का ध्यान रखा जाता है। तो ये आपसे प्रश्न अक्सर पूछा जाता है चौथे यूनिट में। चौथे यूनिट में बिल्कुल curriculum से ही सवाल आएगा, curriculum पाठ्यक्रम से ही सवाल आएगा, इसके अलावा बहुत ही कम सवाल पूछे जाते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चौथे यूनिट में यही है, पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत, पाठ्यक्रम की अर्थ परिभाषाएं। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे लास्ट यूनिट, इस वीडियो को खत्म करेंगे। दोस्तों पांचवा जो यूनिट है उसमें भी आपको curriculum और स्कूल से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न इसमें ये पूछा जाता है कि curriculum और सिलेबस में क्या फ़र्क है, या फिर कुछ कुछ ऐसे प्रश्न जैसे कि एक अच्छे प्रधान अध्यापक के गुण क्या होते हैं, एक अच्छी पाठ्य पुस्तक टेक्स्ट बुक की क्वालिटीज़ क्या होती हैं, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से छोटे छोटे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं चौथे और पांचवें यूनिट में। तो टोटल ओवरऑल आपको यही पढ़ना है, सारे प्रश्न थे और ये सिलेबस थे, इस प्रकार से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है, जो कि मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन है। तो मैं इन सारे प्रश्न का वीडियोस तीन वीडियोस में ख़त्म करूंगा, ठीक है। तीन वीडियोस में जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है उसको मैं समझाने की कोशिश करूंगा। बाकी आपसे रिक्वेस्ट है, देखें self study is always important. आप एग्जाम्स में क्या लिख के आते हैं ये आपके सेल्फ स्टडी पे डिपेंड करता है, तो प्लीज़ आप सेल्फ स्टडी ज़रूर करिएगा। मैं अपने चैनल पे इसके आंसर्स आपके साथ शेयर करूंगा, तो प्लीज़ अगर अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए दोस्तों, और अपने क्लासमेट्स को भी जोड़िए, कॉलेज ग्रुप में फॉरवर्ड करिए और एक टीम बनाते हैं, एक अच्छा साथी, एक अच्छा ग्रुप बनाते हैं और साथ मिलकर पढ़ते हैं। तो इन सारे प्रश्न को यूनिट वन से लेकर यूनिट फाइव तक के जितने भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए उसके आंसर्स मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा अपने चैनल पे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में एक लिंक होगा, वो हमारे फर्स्ट ईयर का Telegram group का लिंक है, ठीक है। तो वहाँ पे हमारे अच्छे बच्चे हैं, एक स्टूडेंट्स का ग्रुप है, तो जो भी नोट्स होता है, जो भी PDF होती है, मैं वहाँ पे सेंड करता हूँ, ठीक है। और जो भी वीडियोस आती है उसके लिंक मैं वहाँ पे सेंड करता हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपसे कि आप Telegram group को ज्वाइन करेंगे, इस वीडियो को सब्सक्राइब करके इससे जुड़े रहेंगे। बाकी दोस्तों चाहे मेरे वीडियो से या कहीं से भी आपको इन सारे पॉइंट्स को ज़रूर पढ़ना है और बिल्कुल अपनी लैंग्वेज में समझना है इन सारे पॉइंट्स को। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में आंसर्स के साथ कि फर्स्ट यूनिट से लेके फिफ्थ यूनिट तक जो भी मैंने आपको प्रश्न बताए हैं ना, उन सारे प्रश्न के आंसर्स के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। मुझे अच्छा लगा आपसे बता के। कमेंट में अपनी राय जरूर दें कि ये मुझे मोटिवेट करता है आपके कमेंट्स को, ठीक है। Like subscribe is a different thing, but your comment is most important for me. So comment में अपनी राय जरूर दें कि ये वीडियोस आपको कैसे लगी। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।